नमस्कार, आप सभी का BHU Study Capital हमारे इस चैनल पर एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, BHU Counselling 2021 को लेकर के एक Breaking News Latest Update आप सभी के लिए आ रही है कि BHU का काउंसलिंग पोर्टल Login होना शुरू हो गया है। जी हाँ दोस्तों, ये Breaking News Latest Update आप सभी के लिए सबसे पहले BHU Study Capital के माध्यम से पहुंचाया जा रहा है कि पोर्टल Login होना शुरू हो गया है। आपको अपना पोर्टल कैसे Login करना है, किस लिंक के माध्यम से आपको पोर्टल Login करना है, इसी Video में सारा डिटेल आपको दूंगा, इसलिए इस Video को ध्यान से देखिएगा, मेरी बातों को ध्यान से सुनिएगा। चलिए शुरुआत करता हूं इस Video की, लेकिन उससे पहले यह भी बता दूं कि BHU Study Capital इसी प्रकार अपनी हर एक खबर सही और सबसे समय पर आप तक पहुंचाएगा, सबसे पहले आप तक पहुंचाएगा, इसलिए चैनल को subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। मैं आपको सिंपल चार स्टेप्स में समझा देता हूं कि आपको अपना काउंसलिंग पोर्टल कैसे Login करना है। सबसे पहले आपको अपने किसी भी ब्राउजर पर जाना होगा, उस पर सर्च करना होगा क्या, W W W dot B H U online dot in. ध्यान रखेंगे कि अगर इसी वेबसाइट को आपने अपने मोबाइल में बार-बार सर्च किया है तो इस समय वेबसाइट पर रश के कारण आपका वेबसाइट उतनी आसानी से ओपन नहीं होगा। इसलिए जितने लोग भी यदि अगर मोबाइल में खोल रहे हैं अपने क्रोम ब्राउजर वगैरह में, तो अपना जो हिस्ट्री है उसको डिलीट कर लीजिएगा, पूरा उस ऐप का डाटा डिलीट कर लीजिएगा, उसके बाद ओपन करिएगा, तब आपको आसानी से ओपन होगा। या फिर उसी क्रोम ब्राउजर के इनकॉग्निटो मोड में यदि आप जाएंगे तो वहां पर भी आप आसानी से ओपन कर सकते हैं। तो आपको सर्च क्या करना होगा, B H U online dot in. वो सर्च करने के बाद आपके सामने BHU का जो ऑफिशियल पोर्टल है वो आपके सामने ओपन होगा। आपको ऊपर रुकना नहीं है, नीचे स्क्रॉल करना है, आपको बीच में एक काउंसलिंग पोर्टल शो करेगा, उस काउंसलिंग पोर्टल पर आपको क्लिक करना है। ये हुआ आपका दूसरा स्टेप। तीसरे स्टेप में जब आप जाएंगे तो जैसे ही आपका काउंसलिंग पोर्टल आपके सामने खुलेगा उसमें आपको बहुत सारी चीजें शो करेंगी। यूजी एडमिशन कमेटी 2021, पीजी एडमिशन कमेटी 2021, उसके बाद आपका कॉलिंग डेट, इस तरीके से बहुत सारी चीजें, लेकिन आपको उस पर क्लिक नहीं करना है। आपको क्लिक कहां पर करना है, यूजी स्टूडेंट Login या फिर पीजी स्टूडेंट Login, जिस भी सब्जेक्ट के आप होंगे उस पर आप क्लिक करिएगा। उस पर क्लिक करने के बाद जब आप Login करेंगे, Login आपको कैसे करना है, जब आप उस पर क्लिक करेंगे आपके सामने एप्लीकेशन नंबर और अपना पासवर्ड डालने को आएगा। एप्लीकेशन नंबर जो आपका एप्लीकेशन नंबर है आपने फॉर्म भरते समय आपको मिला था वो डालना है। पासवर्ड में ध्यान रखिएगा क्या डालना है, D D M M Y Y Y Y, यानी आपका डेट क्या है, आपके जन्म का मंथ क्या है और ईयर क्या है, उसमें एक भी स्पेस नहीं होगा, यानी D D M M Y Y Y Y, इसी फॉर्मेट में आप पासवर्ड डालेंगे। इस फॉर्मेट में पासवर्ड एप्लीकेशन नंबर डालने के बाद आपका वेबसाइट आपके सामने खुल जाएगा, आपका डैशबोर्ड आपके सामने खुल जाएगा। उसके बाद उसमें आपको बहुत सारी चीजें शो करेंगी, preference entry, rules and regulations क्या है, उसके बाद आपके कॉल लेटर क्या है। तो जिन सब्जेक्ट का कॉल लेटर इशू होना शुरू हो गया, जैसे अभी एमलीव की बात करें तो उसका कॉल लेटर जो है वो इशू होना शुरू हो गया, उसका कॉलिंग डेट भी आ गया है कि 9 तारीख से काउंसलिंग शुरू हो रही है। लेकिन जिनका अभी नहीं इशू हुआ है उनका अभी कॉल लेटर की जगह पर, कॉलिंग डेट की जगह पर कुछ नहीं शो करेगा उस सब्जेक्ट का। तो फिलहाल आप सभी लोग इंतजार करें, क्योंकि अभी सारे सब्जेक्ट का जो कॉल लेटर है वो इशू नहीं हुआ है। कुछ सब्जेक्ट का जो कॉल लेटर है वो इशू होना शुरू हो गया है, लेकिन काउंसलिंग पोर्टल अब सभी का Login हो रहा है, इसलिए आप सभी काउंसलिंग पोर्टल Login करके एक बार चीजों को देख सकते हैं, धीरे धीरे समझ सकते हैं। बाकी आगे की Update, किसकी काउंसलिंग कब है, वो सारी चीजें मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगा। कॉल लेटर कैसे डाउनलोड करना है वो सारी चीजें धीरे धीरे बताऊंगा, सारा प्रोसेस। अभी जो मैंने प्रोसेस बताया उसको फॉलो करते हुए वेबसाइट को देखिए। थोड़ी देर बाद, लगभग एक दो घंटे बाद आप लोगों को और भी वीडियोस मिलेंगे जिसमें और सारी डिटेल्स और जिस जिस सब्जेक्ट का आता जाएगा मैं Update करता जाऊंगा। इसलिए चैनल को subscribe करके बेल आइकन प्रेस करके रखिएगा। फिलहाल इस Video को यहीं पर समाप्त करता हूं। Video को अधिक से अधिक लाइक करें, अधिक से अधिक अपने दोस्तों तक शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।